नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 14 अक्टूबर 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। जैसा चल रहा है मेष राशि वालों वैसे ही चलाइए, कुछ खास उतार चढ़ाव आज के दिन आपको देखने को नहीं मिलेगा। परिस्थिति अच्छी है। साथ ही साथ आज के दिन आपको नई अपॉर्चुनिटीज कार्य क्षेत्र में उन्नति के संदर्भ में मिल सकती है। उसे एक्सप्लोर करिए, उसे अपने जीवन में इम्बाइब करिए। कुछ दिशा, नई दिशा आपको आज के दिन देखने को मिल सकती है, नई सूचना मिल सकती है। उस इंफॉर्मेशन को आज के दिन अपने जीवन में आपको लागू करना है। कुछ लाइफस्टाइल इंप्रूवमेंट टेक्निक पे किसी भी तरह की कोई भी अगर अच्छी चीज़ आज के दिन आपको समझ में आती है तो आप अपने जीवन में उसको उतार सकते हैं। उससे आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी आज के दिन देखने को मिल सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आपके लिए सिचुएशन सही है, मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं। साथ ही साथ आज के दिन लंबे समय से चल रहा कोई भी कोर्ट केस का अगर मैटर है जहां पर आपकी सिचुएशन थोड़ी सी नेगेटिव चल रही थी, अब उसमें पॉजिटिविटी आनी शुरू होगी। फैसला आपके पक्ष में आ सकता है या नेगोशिएट करने की सिचुएशन निकल कर आ सकती है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव जहां पर आप टेंशन में थे, स्ट्रेसफुल जोन में थे, छोटी मोटी अगर बहस किसी व्यक्ति विशेष के साथ या परिवार के किसी सदस्य के साथ चल रही थी तो अब वो सिचुएशंस आपके लिए बैलेंस आउट होती हुई नजर आएंगी। कहने का मतलब ये है कि ओवरऑल जो रिलेशनशिप सिचुएशंस अगर मैं देखूं, लोगों से संबंधित अगर परिस्थिति आपकी मैं देखना चाहूँ तो उसमें आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए मिथुन राशि वालों बिल्कुल ठीक है। आज के दिन प्रोफेशनली आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ ना कुछ नया अचीव कर सकते हैं, कुछ नया डिसाइड कर सकते हैं, प्रोमाइसेस चेंज करने पे काम कर सकते हैं। सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव हैं। अपने आप को और ज़्यादा आपको सुचारू ढंग से परिस्थितियों को एक पॉजिटिव करके आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। प्रोफेशनली कुछ ना कुछ चेंज इंडिकेटेड है जो आपकी परिस्थिति को और स्ट्रॉन्ग करके जा सकता है। सेकेंड हाफ के दौरान परिवार के साथ बिताया गया समय आपको और रेजुविनेट करके जा सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। डूइंग एब्सोल्युटली फाइन कर्क राशि वालों, कहीं से किसी भी प्रकार की कोई नकारात्मक ऊर्जा या सिचुएशन आपको देखने को या सुनने को नहीं मिलेगी। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं आपकी प्रबल रहेंगी। इसी तरह से चलते चलिए, आपको सब तरफ से अपनी सिचुएशंस में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने लिए कुछ नया क्रिएट कर पाएंगे। क्रिएटिव एक्यूमन आपका हाई साइड पे रहेगा। बिजनेस अगर आपका निजी व्यवसाय और उसके एक्सपेंशन की तरफ आप ध्यान देने की सोच रहे हैं तो बस उस पर आपको ज़्यादा एक ध्यान देने की ज़रूरत है। अपने आप को और सबल करिए, सक्षम करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव हैं। आज के दिन निवेश से संबंधित आप ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर सकते हैं जो आपकी परिस्थिति को और स्ट्रांग बनाकर आगे ले जा सकता है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक थे उनके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव हो सकती हैं, उनको कुछ ना कुछ नया देखने को या सुनने को मिल सकता है। उस अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर करना चाहिए। किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से आपको कोई महत्वपूर्ण राय, दिशा, सूचना या निर्देश सुनने को मिल सकता है। उसको आप और ज़्यादा डीप डाउन में अगर आप उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आपकी परिस्थिति और ही स्ट्रांग होगी। यानी कि कहीं से भी कोई भी अगर कंस्ट्रक्टिव सुझाव आपको मिल रहा है उसको आप अपने जीवन में लागू कर सकते हैं या उस परिस्थिति को एक्सप्लोर कर सकते हैं। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए कन्या राशि वालों बिल्कुल ठीक है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपनी परिस्थिति को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए परिवार के साथ सेकंड हाफ के दौरान बिता सकते हैं समय जो आपको और रेजुविनेट करके जाएगा। पर्सनल रिलेशनशिप में थोड़ा सा कम्युनिकेशन को आपको क्रिस्टल क्लियर रखने की ज़रूरत है। क्लैशेस हो सकते हैं, क्लैरिटी कम हो सकती है, इसलिए शब्दों का चयन या प्रयोग आज के दिन सोच समझ के करने की ज़रूरत है। आप कम्युनिकेशन को क्लियर रखेंगे तो पॉजिटिविटी अपने आप बन जाएगी। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए तुला राशि वालों सिचुएशंस एकदम पॉजिटिव है। साथ ही साथ आज के दिन कुछ नया निर्माण कर सकते हैं, किसी नई सिचुएशंस पे आप काम कर सकते हैं। आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के साथ कोई नया डिसीजन ले सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं। ये निर्णय प्रेमाइसिस के संदर्भ में भी हो सकता है कि आपका निवास स्थान अगर आप चेंज कर रहे हैं, नई प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं से कोई नई सिचुएशंस आपके लिए डेवलप होकर आ सकती है। लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल गोल्स भी आज के दिन आप एड्रेस कर सकते हैं। कोई ऐसी जगह, ठोस जगह आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जो लंबे समय में आपको इसका रिटर्न देकर जाए। कुल मिलाकर ऑल इन ऑल आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव हैं। इसी तरह से चलते चलिए, बिल्कुल ठीक जा रहे हैं। मन को कंट्रोल रखिए, कुछ ना कुछ अध्यात्म का बीच बीच में सहारा लेते रहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस वृश्चिक राशि वालों बिल्कुल ठीक हैं, मन आपका शांत है। आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कुछ नया निर्णय ले सकते हैं प्रोफेशनली इन विद रिस्पेक्ट टू अगर आप नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं, कुछ नया ऑफर आया तो उसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। आपका बिजनेस है और आप उसे एक्सपैंड करने की सोच रहे हैं तो आज के दिन आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है या एक इन्फॉर्मेशन मिल सकती है जो आपके बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। साथ ही साथ आज के दिन आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी आज के दिन एक अपर साइड पे रह सकता है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपका पराक्रम बड़ा रहेगा, कॉन्फिडेंस इंटैक्ट रहेगा, मन आपका शांत रहेगा, साथ ही साथ नई चीज़ों को इम्बाइब कर पाएंगे। अपने और अपने परिवार के लिए काफ़ी अच्छी सिचुएशंस आप बना पाएंगे। जैसे चल रहा है वैसे चलाते रहिए, सब तरह से आप सिचुएशंस को अपने फेवर में ला चुके हैं। संतान पक्ष की तरफ से भी पॉजिटिविटी बनी रहेगी, कुछ नया क्रिएट कर सकते हैं। साइड बाय साइड अगर आप जो आपकी एक बेसिक इनकम चल रही है उसके साइड बाय साइड अगर आप कुछ और करना चाहते हैं तो वो सारे आज के दिन आयाम आपके सामने खुलकर आ सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। सिचुएशंस बिल्कुल ठीक है मकर राशि वालों, इसमें कोई चिंताजनक परिस्थिति नहीं है। परिवार का सपोर्ट बना रहेगा। सामान्यतः आज के दिन आपकी परिस्थिति रहेगी, कुछ खास चिंता करने का विषय नहीं है, पर स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं अगर आपकी चल रही थी तो वो भी अब खत्म होती हुई नजर आएंगी। आज के दिन आपको थोड़ा सा फिजिकली एक्टिव होने की ज़रूरत है। वॉक करिए, एक्सरसाइज करिए, जिमिंग करिए, कुछ भी करिए पर करिए जिससे कि आपकी परिस्थिति थोड़ी सी और एक हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से और पॉजिटिव हो सके।
बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस कुंभ राशि वालों बिल्कुल ठीक चल रही है। आज के दिन आपके लिए फिनेंसेस को इम्प्रूव करना या उनके लिए अच्छी सिचुएशंस पे काम करने का एक अवसर आपको मिल सकता है, उसे आपको एक्सप्लोर करना चाहिए। मन को शांत रखते हुए आज के दिन कोई महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हैं। अगर आप नया घर लेने की सोच रहे थे या ओल्ड प्रॉपर्टी जो है आप उसको बेचने की कोशिश कर रहे थे, तो आज के दिन आपको एक महत्वपूर्ण एक डील मिल सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। परिस्थितियां आपके लिए पॉजिटिव हैं, अपने मन को आप साधिए, आगे बढ़ते चलिए। सब तरफ से आपको अपनी सिचुएशंस काबिल तारीफ जो आपके एफर्ट्स हैं वो रहे हैं, तो सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव रहेंगी, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। साथ ही साथ आज के दिन आप नवीनतम अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर करने की परिस्थिति में आएंगे, लेकिन वो हो सकता है मटीरियलाइज होते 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 तीन से छः महीने का टाइम ले लें। लेकिन आज के दिन जो अभी आप अपने लिए रेजोल्यूशन लेंगे, चाहे अपने लिए लें चाहे परिवार के लिए लें, वो आगे आने वाले आपके तीन महीने के अंदर मटीरियलाइज होते हुए नजर आएंगे। परिवार के साथ बिताइए समय जो आपको और ज़्यादा रेजुविनेट करके जा सके। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।